अनन्या पांडे पहुंची एंसीबी के ओफिस आपको बता दें कि आज खार में अनन्या के रेजिदेंस पर एंसीबी की एक टीम पहुंची थी डेड़ घंटा वहाँ पर सर्च ओपरेशन चला इस दौरान एंसीबी की टीम अनन्या के घर से लैप्टॉप, मुबाइल और अनन्या की फाइल भी एंसीबी के ओफिसर्स के हाथ में नजर आई, डेड़ घंटा सर्च ओपरेशन चला जसके बाद एंसीबी की टीम वहाँ से रवाना हुई, इस दौरान अनन्या को समन भी जारी किया गया, उन्हें दो बज़े एंसीबी के समख पेश होने के लिए कहा गया, एंसीबी की टीम के जाने के बाद चंकी पांडे अनन्या के घर पहुंचे, उनके वकीलों से लीगल टीम से बात की, दो बज़े का टाइम था, लेकिन तीन बज़ गए तब तक अनन्या, एंसीबी के ओफिस नहीं पहुंची, अब फाइनली, साड़े तीन बज़े के आसपास खबर आई कि अनन्या अपने घर से निकल चुकी है, एंसीबी के समख पेश होने के लिए, अनन्या के पहली फोटो सामने आई है, जिसमें वो वाइट कलर के कुर्ते में नजर आ रही है, एंसीबी के सामने, उन्हें गवाही के लिए बुलाया गया है, आपको बता आरियन की चैट थी और उस चैट के मामले में ही अनन्या का स्टेट्मेंट एंसीबी की टीम को लेना है, जिसके लिए अनन्या को एंसीबी के ओफिस बुलाया गया है, अनन्या कुछी देर में एंसीबी के ओफिसर्स के सामने पेश होगी